Hello friend, welcome back to our channel future study. Friend, आज हम आपको बताएंगे BA programme and RegularNCWEB के सेमेस्टर थर्ड के English Proficiency के पैटर्न, एग्जाम पैटर्न बताएंगे और आपको बताएंगे कि इस एग्ज़ाम में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और ये आपके आने वाले एग्ज़ाम में इम्पोर्टेंस है। ये प्रीवियस पेपर है जो कि आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंस है। आप पूरा पैटर्न देख सकते हैं एग्ज़ाम और पेपर कोड भी आप देखिए, पेपर कोड दे रखा है। एग्ज़ाम BA Programme का है, ये English Proficiency है और टोटल इसमें मार्क्स आएंगे 75 मार्क्स का पेपर है। टाइमिंग देखा जाए तो 3 आवर टाइमिंग है, 3 आवर ड्यूरेशन दे रखा है। तो फ्रेंड, इसमें ओवरऑल 10 क्वेश्चन होता है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर सब इंस्ट्रक्शन दिया है जो कि फॉलो करना होता है। First of all, first instruction is write your roll number on the top immediately on receipt of the question paper. जैसे ही आपको Question Paper मिले आप अपना रोल नंबर लिख देंगे। Second, write question paper has two part A and B, both part are compulsory. आपको दो पार्ट मिलेंगे, दो पार्ट होंगे आपके Question Paper में ए एंड बी करके, जो कि आपके दोनों पार्ट को करना कंपलसरी है। Attempt any 3 question from part A and 3 question from part B of this paper. Friend, इस पेपर में आपको दो पार्ट है ए एंड बी, आपको ए एंड बी दोनों पार्ट में से ए थ्री थ्री क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। एक पार्ट में lump sum 5 question and you out of 5 question attempt only 3 question each part. Then देखिए क्वेश्चन कौन सा है। First question is part A. Also mention this, attempt any 3 question from this part. A part से 3 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। First question is read passage give below and answer the question follow it. हमको पैसेज रीड करना है, देन आंसर देना है। तो फ्रेंड, आपको सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना चाहिए और आपको अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए क्वेश्चन से, जिससे आप क्वेश्चन लर्न कर लेंगे तो ये पैसेज को एक बार में पढ़ के आप अच्छे से समझ जाएंगे। तो क्वेश्चन को 2-3 बार आप लर्न करिए, देन उसके बाद आप क्या करेंगे, पैसेज लर्न करके आप क्वेश्चन टिक करेंगे। First question is what happen in each of the following year. तो आप बता सकते हैं ये इवेंट कब हुआ था? चौवन में, 1254, 1271, 95 एंड 98। तो फ्रेंड, ये आपको बताने के लिए पूरा पैसेज रीड करना होगा केयरफुली। फ्रेंड, यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर दे भी रखा है बीच में अराउंड इटाली।
1254। तो आप क्वेश्चन पढ़, पैसेज पढ़िए, देन उसके बाद आप टिक करिए। Right, second question is write true and false against the following statement. आपको 5 ट्रू एंड फॉल्स दे रखा होगा, जो कि फर्स्ट पर question is each marks, each marks for question. A and B का 5 5 मार्क्स के हैं, ओवरऑल आपके 75 मार्क्स के हैं। तो आप देख सकते हैं पार्ट ए के ए और बी हम कर रहे हैं। तो फर्स्ट है एंड सेकंड है right and true and false. देखिए इसमें देखिए आपको ट्रू फॉल्स में कितने क्वेश्चन दे रखे हैं, 5। Marco Polo belong to Mongolia. तो फ्रेंड ये ट्रू एंड फॉल्स आपको ये पैसेज से ही पता लगेगा। तो second is Marco Polo set out has the travel in his old age. True and false आपको पैसेज से ही लगेगा। Marco Polo travels keep him away from home and 24 year. Fourth is it was Marco Polo himself who possible published a book and has travels. Polo book led in increase interaction between people of the European and for fast. तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर ट्रू एंड फॉल्स के 5 क्वेश्चन है, जो कि काफ़ी इजी होते हैं, ज़्यादा हार्ड नहीं होता। आप पैसेज को रीड करिए, then you will tick this question. और उसके बाद आप देख सकते हैं 10 क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, 10 मार्क्स के, 1 question 1 mark, fill in the blank. Complete the given sentence by selecting the correct word from their pair given in bracket. तो आपको यहाँ पर फ्रेंड इजी होता है, ये भी आपको ब्रैकेट में दे रखा है, इसमें से आपको चूज करके लिखना है फिल इन द ब्लैंक। तो ये काफ़ी इजी होता है, बस आपको थोड़ी सी इंग्लिश की नॉलेज होनी चाहिए basic. The story of Helen Keller life is very inspiring and inspiration. तो फ्रेंड आपको बताना इन दोनों में से क्या आएगा। Dash depression and depression is a silent killer. तो फ्रेंड ये तो नॉर्मली अगर हम मूवी देखते हैं तो उसमें भी ये वाला सेंटेंस यूज होता है। I feel very dash bored and boring. हम बोरेड फील करते हैं या बोरिंग फील करते हैं? बोरेड फ्रेंड पास्ट में हो जाता है, बोरिंग एंड प्रेजेंट में जो हमारा कंटिन्यूअस सेंटेंस होता है उसके अकॉर्डिंग तो हम क्या फील करते हैं, बोरिंग या बोरेड। आपको लगाना अपने according. The fourth is hunt, the hunter here sometime move and movement in the basis. तो फ्रेंड ये ज़्यादा मुश्किल नहीं होता और ये फॉर क्वेश्चन 1 मार्क्स के होते हैं, तो इस पर 10 क्वेश्चन आते हैं जो कि आप इजीली कर सकते हैं।
थर्ड क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, हम एक बार रीड कर देते हैं। Fourth is the hunter hear something dash move and movement in the basis. People flock to city and because city life has money advantage and disadvantage over life in village. तो आप बता सकते हैं सिटी लाइफ कैसी है, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज, लाभ है या हानि है। The movie was about to F is begin and end by the time we manage to reach the theatre. G is they decided to forget their difference and get dash apart and together again. H is she as feeling lonely as her best friend was dash absent and present day. The neighbors dash come up and come over for a cup of tea very now and then. Let us get through and to get together celebration the success of our team. Friend अगर आप ये चाहते हैं कि हम सारे ये क्वेश्चन को फिलअप करके दिखाए, क्वेश्चन आंसर एक्सप्लेन करें, तो आप, आप कमेंट करके बता सकते हैं। ये हम, हम आपको Exam Pattern दिखाए जो कि इसके अकॉर्डिंग ही आपका आने वाला एग्जाम में आएगा। आप थर्ड क्वेश्चन देख सकते हैं। For each of the following statement decide whether it is the formal and informal who might say it home. तो आप फॉर्मल एंड इनफॉर्मल में बता सकते हैं statement. Hi Vinita, long time no see. Hi, we are honoured madam that you could take time out your busy schedule to be with us today our jubilee celebration. तो फ्रेंड इसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। एंड फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। Recently you visit Delhi Haat. Recently you visit Delhi Haat with your friend to enjoy Teej celebration. Write a paragraph about 100 word your experience. You may make use of the idea following. तो फ्रेंड आप रिसेंटली अगर दिल्ली हाट गए हैं अपने फ्रेंड के साथ, वहाँ पर एंजॉय किया और सेलिब्रेशन विद तीज का किया है, तो आपको एक पैराग्राफ लिखना है जो कि 100 वर्ड से होनी चाहिए, 100 वर्ड से कम नहीं होनी चाहिए। 100 वर्ड से अगर 10-20 अगर एक्स्ट्रा हो जाए तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, बट कम नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट दे रखा है fair at Delhi Haat colourful and decoration heavy crowd happy excited. तो फ्रेंड इस लाइन का यूज करके आप काफ़ी अच्छा लिख सकते हैं पैराग्राफ। ये फोर क्वेश्चन हो गया, फाइव क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। यहाँ पर वही दे रखा है, देन ये ब्लर है, कोई बात नहीं। पीपल्स हॉप ऑफ काइंड, तो फ्रेंड ये आपका दिख जाएगा और इसके अकॉर्डिंग आप करेंगे। पार्ट ए में फाइव क्वेश्चन है, last five question is part A का। Using the information below write a paragraph of about hundred one the. तो फ्रेंड यहाँ पर इनको यूज करके एक हमें पैराग्राफ लिखना है। Kind, size of body, appearance, colour, habit, home and food habit. तो हम पैराग्राफ इजीली लिख सकते हैं हंड्रेड वर्ड में। Part B is, part B में भी फाइव क्वेश्चन आते हैं, हमें अटेम्प्ट ओनली थ्री करना है। Attempt any three question from this part. B part में first question is mean part A first is six. तो फर्स्ट इज पैसेज, पैसेज को केयरफुली रीड करें एंड क्वेश्चन को, देन उसके बाद आंसर टिक करें। हम देख सकते हैं यहाँ पर पैसेज, पैसेज का फर्स्ट ए है write opposite of the following word that have been underline in the passage. हमने अंडरलाइन क्या किया था पैसेज में, इसका अपोजिट वर्ड को हमें टिक करने हैं। B is answer the following question in brief using your own word as far as possible. जो भी पॉसिबल हो सकता है हम उसके अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। फ्रेंड यहाँ पर आप मार्क्स भी देख सकते हैं, two into five into two, मतलब दो नंबर का एक क्वेश्चन है, तो ये फाइव क्वेश्चन मीन्स टेन नंबर हो जाएंगे आपके, तो इजीली ये बना सकते हैं। Are animal in danger, if yes from what. कुछ एनिमल डेंजर होंगे, हो सकते हैं, तो आपको ये बताना है कि हाँ तो कहाँ से क्या। How does the introduce of new specific affect the animal in a place. आपको न्यू एनिमल्स के इंट्रोड्यूस कैसे कर सकते हैं, specify. Why do people kills animal, people क्यों मारते हैं एनिमल को। Does the growing human population affect animal number in the what why. तो आप what and why का आंसर जरूर दीजिएगा, क्यों और कैसे। Suggest suitable title for passage. तो ये आपको सारे पैसेज के अकॉर्डिंग ही मिलेंगे, तो इसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, इसके अकॉर्डिंग आप पैसेज के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। Next question is complete the each sentence passage by selecting the correct word phrase from the pair given in bracket after each blank. तो फ्रेंड जो ये फिल इन द ब्लैंक्स है इसको भी हमें पेयर करना, फिलअप करना है ए एन लगा के, तो ये काफ़ी इजी होता है। ये तो आप वॉवेल्स जानते हो उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा। A voice and N voice, तो यहाँ पर ऑलवेज ए यूज होगा because ये वॉइस कॉन्सोनेंट।
A girls and N, A girls are in love, dash A and the boy. तो फ्रेंड आप ये टिक कर सकते हैं, इजी है। टेन क्वेश्चन है और last four question, eight question is supply question to the following statement. Focus focus of your question should be on the underline importance of statement. तो हमें एट क्वेश्चन को भी हमें करना है। देन देखिए एट क्वेश्चन का, no you can't park there, the function will end at five A M. Yes, refreshment will be served after the function is over. I was a friend house yesterday evening, I went there because I want to borrow a book. तो फ्रेंड ये फाइव क्वेश्चन के आप आंसर दे सकते हैं easily. Nine question is frame suitable statement response for the following situation. हमें सिचुएशन के अकॉर्डिंग करना है। यहाँ पर भी आपको फाइव क्वेश्चन दिया है कि पर क्वेश्चन थ्री मार्क्स, तो ये वाला क्वेश्चन आपको फिफ्टीन मार्क्स का है, तो आप जरूर कीजिएगा पंद्रह नंबर में। देख सकते हैं A, are you going out of town for two day, you want to your neighbours to water your plant in your absence, would you say to her him. आप क्या और कैसे कहेंगे उससे। You want to invite your principal to a farewell farewell what your class is organise the final year student, what would you say to her him. तो आप ये तो अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। अगर आपका फेयरवेल है, आपने प्रिंसिपल को इनवाइट किया, आपकी क्लास क्या ऑर्गेनाइज कर सकते हैं फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के। देखिए फ्रेंड हम कहाँ पर थे, हम सी पर थे। तो C is you have to be rude your mother in moment of anger, you want to apologise her, what you want to say. And fourth D is you want to receptionist at a office to help you fill out a form that you need to sub submit there, what you would should say her. E is you want your younger brother to turn down the volume of the TV because you are not able to concentrate on your study, what would you say him. तो फ्रेंड ये इजी इजी आप क्या कहते हैं उनसे और कैसे, तो आप ये बता सकते हैं। Last question is ten, imagine that you are a Suresh and Sumita. आपको इमेजिंग करना है, काल्पनिक करना है, सुरेश या सुमिता हो। You have to see in the following advertisement in yesterday the Times of India, write application is response to the advertisement. तो आपको एप्लीकेशन लिखना है आपने जो कि एडवर्टाइजमेंट यस्टरडे देखी थी।
तो आप किस तरीके से लिख सकते हैं, यहाँ पर कुछ बना रखा है, जैसे A K R international school Indirapuram, invite application for the post of nursery teacher के लिए इनवाइट किया है। रिक्वायरमेंट क्या है, इंटरेस्टेड कैंडिडेट शुड हैव क्या क्या होने से certificate in nursery teacher training course, at least five year experience of teaching, teaching toy and pleasant and personality हो, attractive salary asset to the selected applicant, apply to principal within ten day with detail resume. तो फ्रेंड आप ये देख सकते हैं, ये आपका पेपर है और ये B com and B A third semester दोनों के लिए इम्पोर्टेंस है, English proficiency है। और आपको अगर कोई डाउट वगैरह है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हमारा एक सेकंड चैनल ब्राइट फ्यूचर्स नाम से है, आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर इंग्लिश के सारे कंटेंट आपको इंग्लिश के मटेरियल वहीं पर प्रोवाइड किए जाएंगे। Thanks for watching.